मित्रों, जय माता दी। कैसे हैं आप सब? ये बताने के लिए कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी आप सभी का कल्याण करेंगी। मित्रों, वर्ष 2025 में पितृपक्ष कब शुरू होगा और कब समाप्त होगा, जानेंगे इस वीडियो में। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करेंगे और वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक करेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे। मित्रों, हिंदू धर्म में पितृपक्ष का विशेष महत्व होता है। ऐसी मान्यता है कि हिंदू धर्म में मरने के बाद मृत व्यक्ति का श्राद्ध अवश्य करना चाहिए। यदि श्राद्ध न किया जाए तो मरने वाले की आत्मा को मुक्ति नहीं मिलती है। माना जाता है कि पितृपक्ष के दौरान पितरों का श्राद्ध करने से वो बहुत प्रसन्न होते हैं और उनकी आत्मा को शांति मिलती है। ऐसी मान्यता है कि पितृपक्ष में भगवान यमराज पितरों को अपने परिजनों से मिलने के लिए मुक्त करते हैं। इसलिए इस दौरान अगर पितरों का श्राद्ध न किया जाए तो उनकी आत्मा दुखी व नाराज हो जाती है। इसलिए आश्विन मास के कृष्ण पक्ष के दौरान अपने पूर्वजों की श्राद्ध तिथि के अनुसार पितरों की शांति के लिए श्रद्धा भाव रखते हुए विधि विधान से श्राद्ध करना चाहिए। इसलिए अपने पूर्वजों को खुश रखने के लिए सबसे पहले सुबह जल्दी उठकर स्नान आदि करके देव स्थान या पितृ स्थान को गाय के गोबर से लीपकर व गंगा जल से पवित्र कर ले। फिर घर के आंगन में रंगोली बनाएं। उसके बाद महिलाएं शुद्ध होकर पितरों के लिए भोजन बनाएं और श्राद्ध करने के लिए श्रेष्ठ ब्राह्मण या कुल का सबसे बड़ा वंश को खाने पर बुलाएं और ब्राह्मण से पितरों की पूजा एवं तर्पण आदि कराएं। फिर पितरों के निर्मित अग्नि में गाय का दूध, दही, घी एवं खीर आदि अर्पित करें। फिर उसके बाद गाय, कुत्ता, कौवा व अतिथि के लिए भोजन से चार ग्रास निकाल लें। फिर ब्राह्मण को आदरपूर्वक भोजन कराएं और उन्हें मुख शुद्धि, वस्त्र, दक्षिणा आदि से सम्मान करें और अपने परिवार की सुख शांति के लिए ब्राह्मण से वैदिक पाठ कराएं और अपने गृहस्थ जीवन और पितरों के लिए शुभकामनाएं व्यक्त करें। लेकिन इस बात का विशेष ध्यान रखें, घर में किए गए श्राद्ध का पुण्य तीर्थ स्थल पर किए गए श्राद्ध से आठ गुना अधिक फल मिलता है। आर्थिक कारण या अन्य कारणों से यदि कोई व्यक्ति बड़ा श्राद्ध नहीं कर सकता, लेकिन अपने पितरों की शांति के लिए वास्तव में कुछ करना चाहता है तो उन्हें पूर्ण श्रद्धा भाव से अपने सामर्थ्य के अनुसार उपलब्ध अन्न, साग पात, फल और जो संभव हो सके उतनी दक्षिणा किसी ब्राह्मण को आदर भाव से देनी चाहिए। यदि किसी परिस्थिति में यह भी संभव न हो तो सात आठ मुट्ठी तिल जल सहित किसी योग्य ब्राह्मण को दान कर देना चाहिए। इसमें भी श्राद्ध का पूर्ण फल प्राप्त होता है। हिंदू धर्म में गाय को विशेष महत्व दिया गया है। किसी गाय को भर पेट घास खिलाने से भी पितृ प्रसन्न होते हैं। यदि उपरोक्त में से कुछ भी संभव न हो तो किसी एकांत स्थान पर मध्याह्न के समय में सूर्य की ओर दोनों हाथ उठाकर अपने पूर्वजों और सूर्य देव से प्रार्थना करनी चाहिए। प्रार्थना में कहना चाहिए कि हे प्रभु, मैंने अपने हाथ आपके समक्ष फैला दिए हैं। मैं अपने पितरों की मुक्ति के लिए आपसे प्रार्थना करता हूँ। मेरे पितर भी मेरी श्रद्धा भक्ति से संतुष्ट हों। ऐसा करने से व्यक्ति को मृत ऋण से मुक्ति मिलती है। जो भी श्रद्धा पूर्वक श्राद्ध करता है उसकी बुद्धि, पुष्टि, स्मरण शक्ति, धारणा शक्ति, पुत्र पौत्रादि एवं ऐश्वर्य की वृद्धि होती है। मित्रों, अब आपको बता दें कि वर्ष 2025 में पितृपक्ष 7 सितंबर 2025 दिन रविवार को प्रारंभ होगी और 21 सितंबर 2025 दिन रविवार को समाप्त होगी। 2025 में संपूर्ण श्राद्ध तिथियां इस प्रकार हैं।